Hello friends, this is Himanshu from DEV ADVISORY. आज हम यहाँ पर nifty और banknifty का जो टेक्निकल स्ट्रक्चर है उसको देखेंगे और फिर कुछ stocks जहाँ पर हम swingtrading की कुछ अपॉर्चुनिटीज़ प्लान कर रहे हैं तो वो स्टॉक कौन से है और उनका टेक्निकल स्ट्रक्चर किस तरह से है, दैट वी विल डिस्कस। तो पहले हम यहाँ पर nifty फ्यूचर का जो डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है उसको एनालाइज करते हैं। सो लास्ट वीडियो में जैसे मैंने बताया था यहाँ पर कि टर्बो बाय ट्रिगर हुआ था, इनसाइड बार था और हमारा जो प्लान था कि यहाँ पर 16,650 के ऊपर जब उसने क्रॉस किया यहाँ पर, तब हमने एक पायलट पोजीशन बनाई थी, बट उसमें जो हमारा 75 मिनट के हिसाब से जो स्टॉप लॉस था वो स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया था। बट अभी भी हम देखें ये स्ट्रक्चर को तो ये स्ट्रक्चर टेक्निकली कोई यहाँ पर वीकनेस नहीं दिख रही है। आप देखिए कि प्राइस जो है it is holding all the key moving averages, R S I is above 60, A D X rising. तो ये जो स्ट्रक्चर है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है ओवरऑल टेक्निकली। अभी ए डी एक्स थोड़ा स्लो डाउन हुआ है, ट्वेंटी एम ए के आसपास आया और वो भी हमने डिस्कस किया था कि वहाँ से एक स्ट्रॉन्ग बाउंस हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं और वो बाउंस आया भी, बट मार्केट जो है अब हायर लेवल पर सस्टेन नहीं कर रहा है। यहाँ पर हम देखें 17,800 के आसपास एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। सो ब्रॉडली यहाँ पर ऊपर की साइड में हम देखें 17,800, 18,000 ये एक जो है इम्पोर्टेंट हर्डल है। नीचे की साइड में हम देखें तो यहाँ पर ये जो स्विंग लो था दैट इज़ अराउंड 17,350, ये एक इमीडिएट सपोर्ट है और उसके नीचे हम देखें यहाँ पर दिस इज़ अराउंड 17,150। सो नीचे की साइड में 17,350, 150 एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट जोन है। और elliottwave के हिसाब से जो वीकली का स्ट्रक्चर है वो मैंने ऑलरेडी आपके साथ काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया है। बहुत सारी डिस्कशन चल रही है मार्केट के अंदर कि ये जो अभी रिसेंट रैली है it is a bull market rally और बेयर मार्केट रैली। सो उसमें हम अभी डिटेल में नहीं जाएंगे, बट शॉर्ट टर्म के लिए जो है मेरा व्यू ये है कि यहाँ पर 350, 150 को अगर nifty होल्ड करता है और वहाँ पर किस हिसाब से प्राइस एक्शन बनाता है that we will be closely watching. वहाँ से अगर बुलिश कोई स्ट्रक्चर हमें देखने को मिला तो यहाँ से हमें लॉन्ग करने का ही प्लान है। अभी की हम बात करें तो मार्केट जो है नो trading जोन में है, हमें कुछ टाइम देना पड़ेगा मार्केट को कि वो क्या करना चाहता है, then we will analyse price action किस हिसाब से बनता है और फिर कुछ प्लान्स हम एग्जीक्यूट कर पाएंगे। और यहाँ पर अगर 150 को उसने ब्रेक कर दिया, 17,150 को ब्रेक कर दिया, तो नेक्स्ट जो स्ट्रॉन्ग डायनेमिक सपोर्ट रहेगा that would be around 200 S M A, वो अभी यहाँ पर 16,990 के आसपास है। सो अभी भी ये जो स्ट्रक्चर है overall it is not looking bearish. यहाँ पर 350, 150 क्रूशियल सपोर्ट जोन है, वहाँ पर किस हिसाब से प्राइस एक्शन बनती है उसको देख के कुछ हम प्लान बनाने का ट्राई करेंगे। अब हम देखते हैं banknifty का जो स्ट्रक्चर है उसको।
सो banknifty काफ़ी यहाँ पर स्ट्रॉन्ग मोमेंटम ऑलरेडी उसने शो किया है और अब यहाँ पर ये थोड़ा रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। यहाँ पर आप देखोगे लास्ट सेशन में भी अराउंड 39,500 उसने एक रेजिस्टेंस फेस किया था और डोजिक टाइप कैंडल बनाई है। और ये स्ट्रक्चर आप ओवरऑल देखो तो डेली की आरएसआई है, it is well above 60, ADX थोड़ा स्लो डाउन हुआ है बिकॉज मोमेंटम ये जो एक्सेलरेट हुआ था यहाँ से एक्सेलरेशन वो थोड़ा स्लो डाउन हुआ है। और ऊपर की साइड में 39,500, 40,000 ये एक क्रूशियल रेजिस्टेंस जोन है। अगर ये जोन को कॉन्कर करता है देन यहाँ पर हम देखेंगे कि चांसेस विल बी हाई कि 40,500 या तो इवन 41,000, 42,000 के आसपास भी जा सकते हैं। और नीचे की साइड में हम देखें तो ये जो स्विंग लो था recent that was around 38,000, वो मैंने Twitter पे भी अपडेट दिया था कि 20 एम ए के आसपास हम एक अच्छा बाउंस कर सकते हैं। इसमें भी हमने कुछ पोजीशन बनाई थी, बट ये जो कुछ इवेंट्स लाइनअप थी उसके हिसाब से हमने क्या है कि काफ़ी सारी पोजीशन रिड्यूस कर दी थी। जो नेक्स्ट लाइन ऑफ सपोर्ट रहेगी that would be around 50 E M A, जो लेवल है that is around 37,000। So Nifty और banknifty का जो स्ट्रक्चर है डेली के हिसाब से अभी भी हमें कोई मटेरियल वीकनेस नहीं देख, देखने को मिल रही है। नो डाउट अभी जो फंडामेंटल या तो मैक्रो फ्रंट पे जो न्यूज़ आया है उसके हिसाब से मार्केट पर जो थोड़ा प्रेशर बना है ग्लोबल मार्केट में और एस जी एक्स nifty जिस हिसाब से गैप डाउन सजेस्ट कर रहा है, तो हमें क्या है कि अब वेट एंड वॉच करना चाहिए। मैंने पहले ही बताया आपको कि हम देखेंगे कि जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स है वहाँ पर आके ये जो इंडाइसिस है किस तरह की प्राइस एक्शन फॉर्म करते हैं, किस तरह का बिहेवियर दिखाते हैं और उसके हिसाब से फिर हम कुछ प्लान करेंगे और उसको एग्जीक्यूट करने का ट्राई करेंगे। तो nifty और banknifty पे इस तरह का हमारा प्लान है। अब कुछ स्टॉक जो हमने आइडेंटिफाई किए दैट वी विल डिस्कस. जो पहला स्टॉक है that is Hindustan Unilever. Hindustan Unilever का हम स्ट्रक्चर देखें तो ओवरऑल काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर है यहाँ पर, और ये जो लेवल है दैट इज़ अराउंड 2525, 2525, 2520, ये एक क्रूशियल सपोर्ट जोन है हिंदुस्तान यूनिलीवर के लिए। और अगर ये सपोर्ट जोन के अंदर आता है तो हमारा यहाँ पर बाय करने का प्लान है। ऑब्वियसली हम थोड़ा प्राइस एक्शन देखेंगे कि वहाँ पर किस हिसाब से प्राइस एक्शन देखने को मिलता है और फिर हम उसको लॉन्ग करेंगे। तो ये एक स्टॉक है दैट इज़ लुकिंग ओवरऑल काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रहा है और यहाँ पर सपोर्ट जोन है दैट इज़ अराउंड 2525, 2520। तो वो सपोर्ट जोन में किस तरह की प्राइस एक्शन हमें देखने को मिल रही है उसके हिसाब से हम कुछ प्लान बना के उसको एग्जीक्यूट करेंगे। फिर जो दूसरा स्टॉक है दैट इज़ ग्रासिम। ग्रासिम का टेक्निकल स्ट्रक्चर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पर देखिए कि 200 एस एम ए के आसपास काफ़ी फ्लर्टिंग किया और वहाँ पर एक बेस बना के उससे ब्रेकआउट दिया हो ऐसा लग रहा है। सो ये स्टॉक टेक्निकली काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रहा है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली उसका जो वीकली का elliottwave स्ट्रक्चर है that is looking very strong. यहाँ पर हम उसका वीकली का elliottwave स्ट्रक्चर देखें तो आप देखिए कि this is looking very strong structure. ये फोर्थ वेव का करेक्शन है और यहाँ पर हम फिफ्थ वेव के लिए जा रहे हो ऐसा लग रहा है। और यहाँ पर हम देखें कि वेव सी का जो एक्सटेंशन है वो कहाँ तक आया है, तो हम देखें कि वेव सी का जो एक्सटेंशन है वो 100% के आसपास ये टर्मिनेट हो गया है। So chances will be very high कि यहाँ पे फिफ्थ वेव मटेरियलाइज हो सकता है and in that case we are expecting, यहाँ पर ये वीकली चार्ट है तो वीकली की टाइम फ्रेम के हिसाब से ये टारगेट बन रहा है दैट इज़ अराउंड 2050 के आसपास। तो अभी जो ओवरऑल वीकनेस है तो यहाँ पर हम 200 एस एम ए के आसपास आएगा, या तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, आप देख रहे हो कि 1540 के आसपास एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। तो यहाँ पर ब्रॉडली हम कहें 200 एस एम ए का जो लेवल है दैट इज़ अराउंड 1600 और ये एक हॉरिजॉन्टल सपोर्ट है दैट इज़ अराउंड 1540। सो ये जोन में अगर ये जोन को होल्ड करता है और वापस स्ट्रेंथ दिखाने का ये ट्राई करता है then we are planning to add this stock for swingtrading purpose. तो ये एक स्टॉक आप अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हो। फिर जो तीसरा स्टॉक है that is L N T, Larsen and Toubro. यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर है this is looking very strong. यहाँ पर डेली का स्ट्रक्चर है, आप देखिए कि आर एस आई जो है कंटिन्यूसली यहाँ पर 60 को होल्ड कर रही है। स्टॉक ने काफ़ी स्ट्रॉन्ग रैली की है यहाँ पर, और यहाँ पर उसका हम elliottwave का स्ट्रक्चर देखें वीकली के हिसाब से, तो ये वीकली के हिसाब से भी ये स्ट्रक्चर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है एल एन टी का। ये हमने रिसेंटली प्रीमियम एनालिसिस में भी कवर किया था अराउंड 1800 लेवल, और उसने यहाँ पर जो हाई बनाया था दैट इज़ अराउंड 1940 के आसपास जाके आया है। अभी भी हमारी कुछ पोजीशन है उसको हम ट्रेल कर रहे हैं और वापस ये स्टॉक अगर इसमें करेक्शन आया तो ऐड करने का प्लान है। और ये elliottwave स्ट्रक्चर मैंने एक पॉइंट बताया था elliottwave के रिगार्डिंग कि जब ये जो वेव ए है इट इज़ वेरी शार्प, और यहाँ पर आप देख रहे हो कि वेव बी जो है it is shallow, shallow in the sense कि पॉइंट फाइव या तो पॉइंट थ्री एट टू के आसपास उसका जो रिट्रेसमेंट है वो टर्मिनेट हो जाता है। तो यहाँ पर आप देखिए कि वेव बी का जो रिट्रेसमेंट है वो करीब करीब पॉइंट फाइव का जो लेवल है 50% का रिट्रेसमेंट करके वो टर्मिनेट हो गया, और वेव सी जो है वो 100% का एक्सटेंशन करने से पहले ही कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ पर हम देखें कि वेव सी जो है वो कहाँ तक एक्सटेंड हुआ है, तो आप देखिए कि वेव सी का जो एक्सटेंशन था दैट टर्मिनेटेड अराउंड 0.786। सो जब भी ऐसा elliottwave में करेक्टिव पैटर्न मिलती है कि जहाँ पर वेव ए जो है बहुत शार्प होता है, वेव बी जो है वो थोड़ा सैलो होता है, shallow in the sense point three eight two point five के आसपास ही उसका रिट्रेसमेंट टर्मिनेट हो जाता है, और फिर वेव सी जो है point six one eight, point seven eight six उससे पहले टर्मिनेट हो जाता है, तो एक स्ट्रॉन्ग फिफ्थ वेव हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए कि वीकली की टाइम फ्रेम में ये ब्लू बार बनाया है, तो यहाँ पर जो ब्रेकआउट वीकली के हिसाब से आ रहा है दैट इज़ अराउंड 1990। अगर ये 1990 को क्रॉस करेगा तो यहाँ पर ये जो टारगेट जोन है अराउंड 2200 के आसपास, डबल टू डबल जीरो के आसपास, वो हिट होने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी बढ़ जाएगी। तो ये स्टॉक ओवरऑल हमने देखा वीकली के हिसाब से काफ़ी स्ट्रांग लग रहा है, डेली में भी कोई यहाँ पर मटेरियल वीकनेस हमें देखने को नहीं मिल रही है, बट जो प्रेशर है ओवरऑल मार्केट में, तो यहाँ पर आप देखिए कि ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है अराउंड 1835, 1853 के आसपास। यहाँ पर देखो कि ये जो लेवल था, ये जो स्विंग लो बनाया था that was around 1850। सो 1850 के आसपास एक इंपॉर्टेंट स्विंग है। सो 1850 20 एम ए का लेवल भी हम देखें that is around 1843। तो यहाँ पर 1850, 1835 ये अगर सपोर्ट जोन में आता है और फिर किस हिसाब से वो प्राइस एक्शन बनाता है उसको देख के हम ये सपोर्ट जोन में उसको ऐड करने का प्लान है। तो ये एक स्टॉक आप अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हो। This is looking very strong. Weekly structure भी मैंने आपको साथ डिटेल में डिस्कस किया। फिर जो लास्ट स्टॉक है that we are planning to short is Biocon. ये जो स्टॉक है काफ़ी वीक लग रहा है। यहाँ पर देखिए कि आर एस आई जो है यहाँ पर 40 के आसपास ही यहाँ पर फ्लर्टिंग कर रहा है और यहाँ पर उसमें पैटर्न देखे डेली में हम यहाँ पर बायोकॉन में, तो ये जो पैटर्न बन रही है ये पैटर्न जो है दैट इज़ डिसेंडिंग ट्रायंगल। ये एक आइडियल पैटर्न है। ये जो ट्रायंगल है डिसेंडिंग ट्रायंगल, ये एक आइडियल स्ट्रक्चर है to create a short position. अगर शॉर्ट साइड में आपको प्ले करना है तो ये एक रिलायबल स्ट्रक्चर है और यहाँ पर डिसेंडिंग ट्रायंगल का पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर देखोगे 303, 300 के आसपास कई सारे, कई सारे स्विंग्स है। सो व्हाट आई बिलीव कि अगर इसने 300 को ब्रेक कर दिया तो ये जो डाउन साइड का मोमेंटम है वो एक्सेलरेट हो सकता है। कई टाइम से इसको प्लान करके रखा है, बीच में भी मैंने वीडियो डिस्कस किया था। और यहाँ पर आप देख रहे हो कि एक squeeze का स्ट्रक्चर भी देखने को मिल रहा है, मिड कॉम्प्रेशन squeeze है। सो 300 एक इम्पोर्टेंट उसका लेवल है, सपोर्ट लेवल, उसको ब्रेक किया तो फिर क्या है कि डाउन साइड का प्रेशर उसमें बढ़ सकता है। और यहाँ पर आप वीकली करके देखोगे बिलो 300 ऐसा कोई मेजर उसके पास सपोर्ट नहीं है, एक्सेप्ट यहाँ पर आप देखोगे that is around 280। So chances will be very high कि यहाँ पर 280, 285 के आसपास ये स्टॉक जा सकता है। सो आई होप फ्रेंड्स कि ये जो चीज़ें मैंने आपके साथ डिस्कस की है it will guide you in your trading. Thank you.